चलिए शुरुआत करते हैं देश दुनिया की बड़ी खबरों की। केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय की ओर से जारी आंकड़ों के मुताबिक देश में coronavirus positive मामलों की कुल संख्या 3,95,048 हो गई है। वहीं अब तक 12,948 लोगों की मौत इस संक्रमण से हुई है। 21 जून को surya grahan लगने जा रहा है। इसे लेकर विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय का कहना है कि ये एक दुर्लभ खगोलीय घटना है। ये साल का पहला surya grahan होगा। इसे रिंग्स ऑफ फायर ग्रहण के नाम से भी जाना जाता है। प्रधानमंत्री narendra modi ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से गरीब कल्याण रोजगार अभियान का शुभारंभ किया। कार्यक्रम की शुरुआत करने से पहले प्रधानमंत्री ने लद्दाख में शहीद हुए जवानों की पराक्रम पर चर्चा की और उन्हें श्रद्धांजलि अर्पित की। इसके बाद प्रधानमंत्री ने कार्यक्रम शुभारंभ के दौरान कई प्रवासी मजदूरों से कई महत्वपूर्ण बातें की। भारत सरकार ने सर्वदलीय बैठक पर बयान जारी किया है। PM Modi के बयान के बाद राहुल गांधी सहित विपक्ष के कई नेताओं ने सवाल उठाया था, यदि चीन ने घुसपैठ नहीं की थी तो सैनिकों की शहादत कैसे हुई। पीएमओ ने कहा कि यह दुर्भाग्यपूर्ण है कि ऐसे समय में प्रधानमंत्री की टिप्पणियों पर अनावश्यक विवाद पैदा किया जा रहा है। वायुसेना प्रमुख air chief marshal RKS Bhadauria ने कहा कि वायुसेना लक्ष्य को पूरा करने के लिए दृढ़ संकल्पित है और किसी भी आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए पूरी तरह से तैयार और सही जगह तैनात है। हैदराबाद के डुंडीगल में वायुसेना अकेडमी यानी AFA में कंबाइंड ग्रेजुएशन परेड यानी CGP को संबोधित करते हुए उन्होंने ये बात कही। पूर्वी लद्दाख के गलवां घाटी में चीनी सैनिकों के साथ मुठभेड़ में शहीद हुए 20 जवानों के लिए तेलंगाना सरकार ने आर्थिक सहायता की घोषणा की है। तेलंगाना सरकार की तरफ से शहीद commanding officer colonel Santosh Babu के परिवार को 5 करोड़ की सहायता निधि, एक आवासीय जमीन और उनकी पत्नी को ग्रुप 1 श्रेणी की नौकरी दी जाएगी। पाकिस्तान अपनी घिनौनी साजिशों से बाज नहीं आ रहा है। भारतीय सीमा में रेकी करने के मकसद से भेजे गए पाकिस्तानी ड्रोन को बीएसएफ ने मार गिराया है। हीरानगर सेक्टर के रटुआ गांव में सुबह 5 बजे के करीब इसे जवानों ने देखा। इसके बाद मुस्तैद जवानों ने इसे मार गिराया। कोरोना महामारी से लड़ रहे डॉक्टरों को वेतन और उचित आवास नहीं मिलने पर सुप्रीम कोर्ट ने गहरी चिंता जताते हुए कहा, युद्ध के वक्त सैनिक असंतुष्ट नहीं होने चाहिए। असंतुष्ट सैनिकों के दम पर युद्ध नहीं लड़ा जा सकता है। उत्तर प्रदेश के कानपुर में पूर्व बसपा नेता की गोली मारकर हत्या कर दी गई है। कानपुर के चकेरी में हमलावरों ने पूर्व बसपा नेता पर ताबड़तोड़ गोलियां बरसाईं, जिससे इलाके में हड़कंप मच गया। गंभीर हालत में पूर्व बसपा नेता पिंटू सेंगर को अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां इलाज के दौरान उनकी मौत हो गई।
भारत ने चीन की तरफ वाले फॉरवर्ड एयरबेस पर अपने लड़ाकू विमानों को भेज दिया है। इसके अलावा बंगाल की खाड़ी में अतिरिक्त युद्धपोतों की तैनाती की गई है। इसके जरिए नई दिल्ली ने बीजिंग को एक स्पष्ट संदेश देने की कोशिश की है कि अनसुलझी सीमा पर चल रहे सैन्य टकराव के लिए वो पूरी तरह से तैयार है। ये थी बड़ी खबरें। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए Amar Ujala के साथ।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।